वो प्रशांत किशोर जो पानी पी पी कर तेजस्वी यादव के ऊपर तंज कसा करते थे, कहते थे कि तेजस्वी यादव नौवीं फेल हैं, अचानक से अपने बयान से बैकफुट पे आ गए हैं। अचानक से वो तेजस्वी यादव के लिए थोड़े सॉफ्ट और थोड़े नरम हो गए हैं और अब बता रहे हैं कि तेजस्वी यादव बड़े होशियार हैं और पढ़ाई लिखाई से होशियारी का कुछ लेना देना नहीं होता। अचानक से भाई प्रशांत किशोर के सुर क्यों बदल गए और वो प्रशांत किशोर जो एकदम से हाथ धो के पीछे पड़े थे तेजस्वी यादव के, वो बैक फुट पे क्यों आ गए? इसी के ऊपर बातचीत करेंगे हम आपसे, लेकिन उससे पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मेरा नाम है रजत और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। आपको याद होगा कि जितनी भी जनसभाओं को संबोधित करते थे प्रशांत किशोर, उनके मुख्य टारगेट पे तेजस्वी यादव ही रहा करते थे। कई बार तेजस्वी यादव के एजुकेशन को लेके, तो कई बार तेजस्वी यादव के पिता लालू प्रसाद यादव को लेके वो बड़े-बड़े बयान दिया करते थे और एजुकेशन के ऊपर तो पानी पी पी के तेजस्वी यादव की बुराइयां करते थे। लेकिन अचानक से इसी एजुकेशन यानी शिक्षा वाले मुद्दे के ऊपर थोड़े नरम दिखाई दे रहे हैं प्रशांत किशोर। दरअसल बात यह हुआ कि वो अपने चार कैंडिडेट इस उपचुनाव में उतार दिए हैं चारों सीटों पे, और जब से उन्होंने अपने कैंडिडेट को उतारा है, सारे कैंडिडेट के शिक्षा के ऊपर सवाल उठने शुरू हो गए हैं कि भाई साहब इनका जो शिक्षा है वो कितना है, इसके बारे में प्रशांत जी आप बता दीजिए, क्या ये ज्यादा पढ़े लिखे लोग हैं? और इसके ऊपर थोड़े से प्रशांत किशोर बचते हुए नजर आ रहे हैं। अब मीडिया के सामने गए तो मीडिया ने सवाल भी पूछ लिया कि आप तो तेजस्वी यादव के ऊपर कई सारे सवाल खड़ा करते थे और तेजस्वी यादव के एजुकेशन के ऊपर उनकी मानसिक एक तरीके से खराबी की बात किया करते थे कि वो मन ही नहीं था उनका पढ़ने का, वो लालू यादव के बेटे थे उसके बाद भी पढ़ाई नहीं किए। लेकिन अब जब बात हो रही है आपके कैंडिडेट की शिक्षा दीक्षा की, तब उसके ऊपर आप बचते हुए क्यों नजर आ रहे हैं? इसके ऊपर प्रशांत किशोर ने कहा कि देखिए तेजस्वी यादव नहीं पढ़े हैं तो ये और बात है, लेकिन मैं उनकी होशियारी के ऊपर कोई सवाल खड़ा नहीं करता कि वो होशियार नहीं है। वैसे भी शिक्षा का लेना देना होशियारी से नहीं है, समझदारी से नहीं है, और तेजस्वी यादव समझदार भी हैं। लेकिन बात वही है कि अगर किसी के शिक्षा के ऊपर सवाल उठाया जा रहा है तो वो इसलिए उठाया जा रहा है क्योंकि उनके माता-पिता मुख्यमंत्री रहे और वो शिक्षा के लिए उस तरीके से काम नहीं किए। वो चाहते तो पढ़ाई लिखाई कर सकते थे, लेकिन उन्होंने पढ़ाई लिखाई को तवज्जो नहीं दिया। और जहां तक मेरे कैंडिडेट की बात है तो अगर मैंने मेरे कैंडिडेट कोई ज्यादा पढ़े लिखे नहीं है तो इसके पीछे का कारण है कि उनके पास वो सारी चीजें नहीं थी जिससे वो आगे की पढ़ाई कर सके। मतलब आप समझ जाइए, जिस शिक्षा को लेके प्रशांत किशोर लगातार लोगों के बीच में घूम रहे थे, लगातार तेजस्वी यादव के ऊपर सवाल खड़ा कर रहे थे, जिस शिक्षा को शिक्षा नीति को लेके नीतीश कुमार के कामों के ऊपर सवालिया निशान लगातार खड़े कर रहे थे, प्रश्न चिन्ह लगा रहे थे, अब जब उनके कैंडिडेट के ऊपर बात आई है तो थोड़े से सॉफ्ट नजर आ रहे हैं प्रशांत किशोर, और प्रशांत किशोर इस वजह से भी सॉफ्ट आ रहे नजर आ रहे हैं क्योंकि उनके कैंडिडेट के ऊपर अब बात आ गई है। अब प्रशांत किशोर जो है अब इसके ऊपर थोड़ा बचाव करते हुए खुद को आप उनको देख सकते हैं, थोड़े से सुरक्षात्मक ढंग से अब इस बात को वो ले रहे हैं और मीडिया में बातचीत कर रहे हैं। जिस तेजस्वी यादव के लिए कई बार उनके शब्द इतने ज्यादा कठोर हो जाते थे कि तेजस्वी यादव और उनकी पार्टी एकदम से तिलमिला जाती थी, और खासकर शिक्षा को लेके, और हर बार नौवीं फेल नौवीं पास इस तरीके का जिक्र जब वो किया करते थे तो निसंदेह आरजेडी जो है वो तिलमिला जाती थी। लेकिन अब वही प्रशांत किशोर जो है अपने बयानों में ना उनको नौवीं फेल बता रहे हैं, ना ही उनके शिक्षा पे कोई ज्यादा सवाल उठा रहे हैं। और ये तब से हुआ है जब प्रशांत किशोर के ही कैंडिडेट के ऊपर और उनके शिक्षा के ऊपर सवाल उठने शुरू हो गए हैं। बाकी आपको क्या लगता है, आप कमेंट करके अपना विचार हम तक जरूर पहुंचा सकते हैं। आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मेरा नाम रजत है।